तो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है नाइन्थ क्लास मैथमेटिक्स के फर्स्ट लेक्चर में। हम आज हमारा फर्स्ट चैप्टर शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है नंबर सिस्टम्स या संख्या पद्धति। तो सबसे पहले हम बुक की बात कर लेते हैं कि हम कौन सी बुक प्रेफर करेंगे यहाँ पर। तो इसके लिए जो है हम NCERT की बुक, NCERT, ये हमारी गवर्नमेंट बुक है और ये CBSE, Haryana board, UP board, Madhya Pradesh के बोर्ड में और बिहार में और जितने भी स्टेट बोर्ड हैं उन सभी में NCERT बुक्स ही लगती हैं। और किसी स्टूडेंट के स्कूल में अगर कोई प्राइवेट बुक भी लगती है ना, तो भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितनी प्राइवेट बुक्स हैं वो भी NCERT बेस्ड होती हैं। और जो राजस्थान के स्टूडेंट ये वीडियो देख रहे हैं उनमें जो है ये उन राजस्थान बोर्ड की जो बुक है उसमें सेकंड थी। तो यहाँ पर देखिए कि मैं दोनों ही मीडियम यहाँ पर यूज़ करूँगा कि Hindi मीडियम और इंग्लिश मीडियम, कि किसी भी स्टूडेंट के इस तरह से आपको पढ़ाऊँगा कि किसी भी मीडियम के स्टूडेंट को जो है कोई परेशानी नहीं होगी। ओके, तो यहाँ देखिए कि नंबर सिस्टम टॉपिक में सबसे पहले मैं आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ नंबर्स के बारे में बता देता हूँ कि सब सबसे पहले देखिए कि यहाँ पर हम नंबर सिस्टम में सिक्स टाइप्स ऑफ नंबर्स को पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहला है नेचुरल नंबर्स, जिसको Hindi में हम प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं। दूसरा है होल नंबर्स, जिसको हम पूर्ण संख्याएं कहते हैं। और तीसरा है इंटीजर्स यानी पूर्णांक। और चौथा है रैशनल नंबर्स यानी परिमेय संख्याएं। और पांचवा है इरेशनल नंबर, अपरिमेय संख्याएं। छठा है रियल नंबर्स या वास्तविक संख्याएं। और ये टाइप्स ऑफ नंबर आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि टेंथ क्लास में भी ये हमारे काम आने वाली चीज़ है। और देखिए कि यहाँ पर सबसे पहले हम ये देखते हैं कि नेचुरल नंबर्स कौन से होते हैं। जो सबसे पहले हमने नर्सरी या पहली क्लास में स्कूल में जब एडमिशन लिया था ना, तब जो नंबर हमने सीखना शुरू किया था उनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल नंबर्स, प्राकृतिक संख्याएं। कौन से नंबर सीखे थे उस टाइम? काउंटिंग नंबर सीखे थे, गिनती वाली संख्याएं सीखी थी। कहाँ से शुरू होती है गिनती वाली संख्याएं? वन से शुरू होती है ना।
तो वन टू थ्री फोर फाइव और आगे आपको पता है कहाँ तक जाएगी, इन्फिनिटी तक जाएगी ये संख्याएं। तो ये जो सभी संख्याएं हैं ये क्या है, नेचुरल नंबर्स है, प्राकृतिक संख्याएं हैं। जो Hindi मीडियम के स्टूडेंट हैं वो भी इंग्लिश में नाम नोट कर लें, क्योंकि आगे मैथमेटिक्स आपके इंग्लिश मीडियम में ही आना है, तो ये चीज़ें साथ के साथ सीखते रहें आप, ठीक है। और देखिए कि नेचुरल नंबर या प्राकृतिक संख्याओं को हम किससे डिनोट करते हैं, कैपिटल एन से डिनोट करते हैं, ये बात आपने याद रखनी है, ठीक। अब दूसरे नंबर पे आता है होल नंबर्स क्या होते हैं, पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं। अब देखिए कि जो प्राकृतिक संख्याएं हैं हमारे पास, नेचुरल नंबर्स हैं, कौन कौन से, one two three four five six and so on, जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं, नेचुरल नंबर के संग्रह में अगर हम जीरो और मिला दें, ठीक, नेचुरल नंबर्स के कलेक्शन में अगर हम जीरो और इंक्लूड कर दें, जीरो और मिला दें, तो ये जो नया कलेक्शन हमें प्राप्त हुआ है इसे हम क्या कहेंगे, होल नंबर्स कहेंगे, पूर्ण संख्याएं कहेंगे, ठीक। और होल नंबर्स को हम डब्ल्यू से डिनोट करते हैं, ठीक। और तीसरा है इंटीजर्स, पूर्णांक। अब देखिए कि होल नंबर्स के साथ साथ zero one two three four five six and so on, देखिए ये तो सारे होल नंबर्स हैं। होल नंबर्स के अंदर अगर हम नेचुरल नंबर का नेगेटिव और मिला दें, कौन कौन सा, minus one minus two minus three, यानी होल होल नंबर्स के साथ नेचुरल नंबर का नेगेटिव अगर और इंक्लूड कर दें, तो ये जो हमें कलेक्शन प्राप्त हुआ है, ये जो संख्याओं का संग्रह प्राप्त हुआ है, इसे हम कहेंगे इंटीजर्स, और इंटीजर्स को हम जेड से डिनोट करते हैं, ठीक। अब इसे जेड शब्द से, जेड वर्ण से क्यों डिनोट करते हैं, आई से क्यों नहीं करते? क्योंकि जेड जो है वो एक ग्रीक भाषा के शब्द जेड ए जेल हिन, Z A H L E N, शायद ये स्पेलिंग होती है जेल हिन, इसका मतलब होता है काउंट करना या गिनना, ठीक है। और यहाँ से ये जेड जो है हमने लिया है, ठीक। अब रेशनल नंबर्स या परिमेय संख्याएं ये क्या होती है? तो रेशनल नंबर या परिमेय संख्याएं क्या होती है ये समझने से पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, बहुत ही important डिस्कशन हम करने जा रहे हैं कि देखिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं सारे के सारे किस में प्रेजेंट है, होल नंबर में प्रेजेंट है ना। देखो ध्यान से, तो हम ये कह सकते हैं कि जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं वो होल नंबर्स हैं। सभी नेचुरल नंबर्स, सभी प्राकृतिक संख्याएं क्या होती है, होल नंबर्स होती है, पूर्ण संख्याएं होती है। ठीक, अगर आपसे पूछे क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं होती हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए यस, क्योंकि जितनी भी प्राकृतिक संख्याएं, जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं वो सारे के सारे होल नंबर्स में, पूर्ण संख्याओं में प्रेजेंट है। ठीक, इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं क्या सारे होल नंबर्स, क्या सारी पूर्ण संख्याएं पूर्णांक है, इंटीजर्स हैं, तो आपका जवाब क्या होगा? यहाँ ध्यान से देखिए, जीरो है, वन है, टू है, थ्री, फोर, फाइव, जितने भी होल नंबर्स हैं वो सारे के सारे इंटीजर्स में प्रेजेंट हैं। जितने भी पूर्णांक हैं, जितने भी पूर्ण संख्याएं हैं वो पूर्णांक में प्रेजेंट है। तो यहाँ भी हमारा जवाब क्या होगा? यस, जितने भी होल नंबर्स हैं वो सारे के सारे इंटीजर्स हैं। ठीक, तो अब आगे देखिए कि अब मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही important type of number, that is rational numbers. अब ये रेशनल नंबर्स क्या होते हैं वो देखिए ध्यान से कि रेशनल नंबर्स क्या होते हैं कि जो नंबर p by Q की फॉर्म में लिखे जा सके, जहाँ पर p और q दोनों ही क्या हो, इंटीजर्स हो, पूर्णांक हो। ठीक, और साथ में दूसरी कंडीशन क्या है, q should not be equal to zero. ये हम क्या पढ़ रहे हैं, रेशनल नंबर्स पढ़ रहे हैं, परिमेय संख्याएं पढ़ रहे हैं। ठीक है, कई बच्चे परिमेय संख्या या रेशनल नंबर का नाम लेते ही घबरा से जाते हैं, पता नहीं सर अब क्या बता देंगे। ऐसा कुछ नहीं बेटा, इसमें देखो जैसे आप सिंपल लिख दिया माइनस टू बाई थ्री, तो यहाँ देखो माइनस टू क्या है, एक इंटीजर है हमारे पास, पूर्णांक है, थ्री भी क्या है, पूर्णांक है, इंटीजर है। तो इस तरह से ऊपर भी पूर्णांक नीचे भी पूर्णांक, तो इस टाइप से हमने कोई भी संख्या लिख दी, ये क्या है, रेशनल नंबर ही तो है, परिमेय संख्या ही तो है, बस नीचे जीरो नहीं होने चाहिए इसमें। ठीक है, दूसरी कंडीशन ये है कि ऊपर नीचे पूर्णांक और नीचे जीरो नहीं होने चाहिए। इस टाइप की जो भी संख्या है वो परिमेय संख्या है, वो रेशनल नंबर है। ठीक है, रेशनल शब्द जो है ना वो रेशियो से बनाता, रेशियो का मतलब अनुपात होता है। इस तरह से आप ये बटे में लिखते हैं, ये भी तो अनुपात ही होता है ना, तो इस तरह से ये रेशनल नंबर है। ठीक, अब आगे आता है कि इरेशनल नंबर्स। इरेशनल नंबर से पहले चलो आप यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कशन और कर लेते हैं। अब कोई भी इंटीजर मैं पकड़ लेता हूँ यहाँ से मेरी मर्जी से, जैसे मान लीजिए थ्री ले लिया मैंने, थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री बाई वन ले सकता हूँ, ठीक है। थ्री को मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री बाई वन लिख सकता हूँ ना। तो देखो ऊपर भी इंटीजर, नीचे भी इंटीजर और नीचे ज़ीरो भी नहीं है, इसका मतलब ये भी क्या है, एक रेशनल नंबर है। अब इधर से कोई नेगेटिव ले लेते हैं, माइनस टू ले लिया, तो माइनस टू को भी मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस टू बाई वन लिख सकता हूँ। तो यहाँ ऊपर भी इंटीजर, नीचे भी इंटीजर, ऊपर भी पूर्णांक, नीचे भी पूर्णांक, और नीचे ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब ये भी क्या है, ये भी रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। ओके, तो अब देखो रेशनल नंबर को हम क्यू से डिनोट करते हैं, किससे डिनोट करते हैं, क्यू। क्यू फॉर क्वोशेंट होता है, ठीक है, वो उसका संबंध भी जो है कुछ रेशियो से ही होता है, इसलिए हम रेशनल नंबर्स को क्यू से डिनोट करते हैं। अब मेरा अगला क्वेश्चन, क्या सभी इंटीजर्स रेशनल नंबर होते हैं? तो यस, ठीक। अब देखो जितना हमने पढ़ा, यानी चार टाइप के नंबर हमने पढ़े ना, अब इन्हीं पे हम एक डिस्कशन और कर लेते हैं। ऊपर से नीचे तो हम आ गए कि जितने भी नेचुरल नंबर्स हैं वो सारे के सारे होल नंबर में प्रेजेंट है, सभी के सभी होल नंबर्स जो है वो इंटीजर्स में प्रेजेंट है, और सारे के सारे इंटीजर्स जो है वो वो रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्याओं के अंदर प्रेजेंट है। अब वापस अगर आपसे कोई पूछे क्या सभी होल नंबर नेचुरल होते हैं, उल्टा पूछे तो भाई, हम्म अगर आपसे ये पूछा जाए क्या सभी होल नंबर्स नेचुरल नंबर हैं, क्या सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं हैं, अगर ये पूछे तो, अब देखो इतनी इतनी में तो कोई शक नहीं है, लेकिन जीरो जीरो जो है पूर्ण संख्या तो है लेकिन प्राकृतिक नहीं है। समझ गए ना बात को। तो अगर कहे कि सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक है, सभी होल नंबर्स नेचुरल है, तो ये बात तो सही नहीं है। और हम अगले को उदाहरण दे के बता भी देंगे कि जीरो एक ऐसी पूर्ण संख्या है जो प्राकृतिक नहीं है, zero is a whole number but not natural number. Okay, तो अगर नीचे से ऊपर पूछे तो जवाब होगा हमारा नो, नो नहीं होगा भाई, ठीक है। अब इसी तरह से आपसे पूछा जाए क्या सभी इंटीजर्स जो है वो होल नंबर्स हैं। अब देखिए यहाँ से इतने इंटीजर्स पे तो कोई शक नहीं है कि ये तो सारे होल नंबर है, लेकिन इनका क्या भाई, ये तो होल नंबर नहीं है। तो यहाँ पर इस केस में भी अगर आपसे पूछा जाए क्या सभी इंटीजर्स होल नंबर है, क्या सभी पूर्णांक पूर्ण संख्याएं हैं, तो अब आपका जवाब क्या होगा, नो। ठीक। अब आगे देखिए कि इसी तरह से आपसे पूछा जाए क्या सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक हैं, क्या सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक है, तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि जैसे माइनस टू बाई थ्री ये क्या है, एक परिमेय संख्या तो है लेकिन पूर्णांक नहीं है। ये परिमेय संख्या तो है लेकिन पूर्णांक नहीं है, तो इस केस में जवाब भी आपको क्या मिलेगा, नो मिलेगा। ठीक, अब देखिए इतने डिस्कशन के बाद हम अगले टाइप ऑफ नंबर पे चलते हैं, दैट इज इरेशनल नंबर. ठीक, तो ऐसे ऐसे नंबर्स जो रेशनल ना हो, इरेशनल नंबर कौन से होते हैं, ऐसे नंबर जो रेशनल ना हो, जो संख्याएं परिमेय नहीं होती वो कौन सी होती है, अपरिमेय होती है। यानी जिसको हम p बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते, जहां p और q integer हो and q is not equal to zero हो। ठीक, तो अब किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम हो तो साथ के साथ कमेंट कर सकता है। ठीक है, मेरी नज़र आपके कमेंट्स पे भी है साथ के साथ, तो जहाँ तक कोई प्रॉब्लम होगी मैं आपका जवाब देने का कोशिश करूँगा। और अब देखिए कि ये मैंने आपको बताया कि जो संख्याएं परिमेय नहीं होती वो अपरिमेय होती है, जो नंबर रेशनल नहीं होते वो इरेशनल होते हैं। ठीक, तो इरेशनल नंबर कौन से होते हैं भाई, जो भी अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्या मीन्स प्राइम नंबर्स कौन कौन से होते हैं, अभाज्य संख्याएं टू से शुरू होते हैं, two, three, five, seven, eleven, इन सभी का स्क्वायर रूट, ठीक है, प्राइम नंबर्स का स्क्वायर रूट, प्राइम नंबर्स का स्क्वायर रूट आप ले लो, ये सभी के सभी क्या हैं, अपरिमेय संख्याएं हैं, इरेशनल नंबर्स हैं, ये सारे के सारे क्या हैं, इरेशनल नंबर्स हैं ये। ठीक, इसके अलावा आपने पाई का नाम सुना होगा। ठीक है, तो पाई भी क्या है, इरेशनल नंबर है। अब कई स्टूडेंट कहेंगे सर हमने तो पाई को बाईस बटे सात के बराबर पढ़ा है, हमने पाई को बाईस बटे सात के बराबर पढ़ा है, बाईस बटे सात तो रेशनल है क्योंकि ऊपर भी इंटीजर नीचे भी इंटीजर, लेकिन आप यहाँ पाई को इरेशनल बता रहे हो। ठीक है, तो पहले तो मैं आपको ये समझाता हूँ कि पाई है क्या वास्तव में। कि अब देखो कि जैसे मान लेते हैं कि हम एक सर्कल ड्रा कर लेते हैं, यहाँ पर कोई भी एक सर्कल ड्रा कर लेते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए कि इस सर इस सर्कल चाहे आप कितना ही छोटा ड्रा कीजिए बड़ा ड्रा कीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इस सर्कल की सरकमफ्रेंस की लेंथ और इसका जो डायमीटर है यहाँ पर, ठीक है, इसकी परिधि और इसका व्यास, यानी इसकी जो परिधि है और इसका ये जो व्यास है, अगर परिधि को व्यास से भाग दे देते हैं हम, यानी इसकी सरकमफ्रेंस को इसके डायमीटर से भाग दे देते हैं, तो हमारे पास एक निश्चित संख्या आती है और वो निश्चित संख्या क्या है, पाई है, ठीक। तो ये सर्कल चाहे कितना ही छोटा हो कितना ही बड़ा हो, ये संख्या क्या आएगी, निश्चित आएगी। और इसका मान जो लगभग बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार के बराबर होता है, ठीक। एग्जैक्ट मान इसके बराबर नहीं होता क्योंकि ये जो गोलाई है इसको एग्जैक्टली मापना जो है पॉसिबल नहीं होता, ठीक। तो आप इसको इस तरह से ज्योमेट्रिकली समझ सकते हैं। तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि पाई जो है वो क्या है, अपरिमेय संख्या है, जबकि बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार ये दोनों ही क्या है, ये परिमेय है, ये रेशनल है, परिमेय या रेशनल है, ठीक। तो इस चीज़ को अच्छे से आपने नोट करना है। अब आगे आता है वास्तविक संख्याएं, कि वास्तविक संख्याएं क्या है, कि जितने भी रेशनल और इरेशनल नंबर हैं, जितने भी रेशनल और इरेशनल नंबर हैं वो सब मिला करके क्या है, उन सभी का संग्रह जो है, उन सभी का कलेक्शन जो है वो क्या है, रियल नंबर्स हैं, ठीक। तो अब आप इस चीज़ को नंबर लाइन पर देखिए, ठीक है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा जगह क्रिएट कर लेता हूँ कि अब देखिए कि ये हमारे पास एक लाइन है, ठीक है, और इस लाइन पर मैं जैसे यहाँ पर कुछ मार्क कर देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं रियल नंबर लाइन कहूँगा। अब देखिए कि यहाँ पर मैं इस पॉइंट को देता हूँ one two three four five six, और ये तीर का निशान ये दिखा रहा है कि ये आगे तक बढ़ती रहेगी। तो ये तो हो गए सारे नेचुरल नंबर्स, प्राकृतिक संख्याएं। जीरो और मिला दी, होल नंबर्स, पूर्ण संख्याएं, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight. ये और इंक्लूड कर दिए हमने नेचुरल नंबर का नेगेटिव, तो ये हो गए सारे इंटीजर्स या पूर्णांक हो गए। ठीक है, अब देखिए कि यहाँ पर कुछ संख्याएं ऐसी है इस नंबर लाइन पर जिसको हम p बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ p और q दोनों इंटीजर हो और q is not equal to zero. जितने भी इंटीजर्स हैं उनको तो हम p बाई क्यू के रूप में लिख ही सकते हैं, जैसे हम देख ही चुके हैं यहाँ पर। ठीक, इसके अलावा इस रियल नंबर लाइन का हर एक पॉइंट, रियल नंबर लाइन का हर एक पॉइंट क्या है, एक संख्या को डिनोट कर रहा है, एक नंबर को डिनोट करता है, एक नंबर को प्रदर्शित कर रहा है। ठीक है, समझ आ गया ना मैं क्या बता रहा हूँ कि इस नंबर लाइन का जैसे ये पॉइंट माइनस सिक्स को, ये पॉइंट माइनस फाइव को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसी तरह से जैसे जीरो और एक के बीच में देखो तो इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, अनंत अपरिमित रूप से अनेक बिंदु है यहाँ पर, और हर एक बिंदु जो है किसी न किसी संख्या को रिप्रेजेंट कर रहा है। वो संख्या या तो p बाई क्यू के रूप में लिखी जाएगी या p बाई क्यू के रूप में नहीं लिखी जाएगी। ठीक, यानी वो संख्या या तो परिमेय होगी या या तो परिमेय होगी या फिर अपरिमेय होगी। ठीक, तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि किन्हीं भी दो संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं होती है, तो अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्याएं होती है। किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में कितने रेशनल नंबर होते हैं, इनफाइनाइट रेशनल नंबर होते हैं, क्योंकि इसके बीच में इनफाइनाइट पॉइंट है। ठीक है, तो इनफाइनाइट रेशनल नंबर होंगे। क्लियर। और इसी तरह से किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में कितने इरेशनल नंबर होंगे, वो भी इनफाइनाइट होंगे, नेचुरल सी बात है। ठीक है, बेशक वो पॉइंट आप कितने ही नज़दीक क्यों ना ले लो। ठीक, समझ रहे हो बात को। तो ये था हमारा बेसिक जो हमारी NCERT बुक की Exercise 1.1 के क्वेश्चंस को समझने के लिए ज़रूरी थे। अब इन क्वेश्चंस को सोल्व करने से पहले हमारे NCERT बुक के कुछ एक एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, उन एग्जाम्पल्स को हम स्टडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि हमारा पहला एग्जाम्पल आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है। तो ये कहता है are the following statements true और फॉल्स, कि नीचे दिए गए जो कथन है वो सत्य है या असत्य है। ठीक है, वो सत्य है या असत्य है, ये चीज़ आपको बतानी है। क्लियर, और साथ में आपने कारण भी देना है। ठीक, तो सबसे पहले कहता है कि every whole number is a natural number, प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या होती है। हमें यह बताना है कि ये जो बात इसने कही है ये ट्रू है या फॉल्स है। तो हम बिल्कुल बिना सोचे इसका जवाब नहीं देंगे। हम देखते हैं कि पहले तो पूर्ण संख्या यानी होल नंबर कौन से होते हैं, जीरो से स्टार्ट होते हैं, zero one two three four and so on.
और फिर दूसरी बात की इसने नेचुरल नंबर्स की, प्राकृतिक संख्याओं की, तो वो कौन से होते हैं, one two three four and so on. ठीक, तो ये कहता है कि एवरी होल नंबर, प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृत संख्या है। तो देखो इतने होल नंबर्स तो नेचुरल है, लेकिन ये इसका क्या भाई, तो जीरो तो नेचुरल नंबर नहीं है, और इसने कह दिया कि एवरी प्रत्येक, तो इसका मतलब एक कथन तो असत्य हो गया। तो इसका जवाब हम देंगे असत्य। ठीक, क्योंकि जीरो एक ऐसा नेचुरल नंबर है जो जो कि होल नंबर नहीं है। ठीक, इसको एक बार मैं Hindi में लिख देता हूँ, और इंग्लिश में जो लिखने का जो तरीका है और Hindi में जो लिखने का, एक बार आप जस्ट समझिए इसको। लिखने का तरीका जो है आपको, जैसे ही ये लाइव स्ट्रीमिंग ख़त्म होगी उसके लगभग पंद्रह बीस मिनट बाद में आप चेक करना, आपको पीडीएफ मिलेगी। ठीक है, इंग्लिश की पीडीएफ मैंने तैयार कर दी है, Hindi की पीडीएफ आपको जस्ट दो तीन घंटे में मिल जाएगी, और इसी लाइव स्ट्रीमिंग के डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों की पीडीएफ मिल जाएगी, और फिर आपको पता लग जाएगा कि लिखना क्या है। लेकिन पहले समझना ज़रूरी है, लिखने में कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो देखिए एक मैं लिख के दिखा देता हूँ Hindi में, उसके बाद मैं आपको इंग्लिश में बता दूंगा कि ये बात आपको पता लग गई ना कि होल नंबर नेचुरल नहीं होते, ये बात असत्य है। क्योंकि जब असत्य है तो कोई एक एग्जाम्पल दे दो, क्योंकि जीरो जीरो क्या है, होल नंबर तो है, पूर्ण संख्या है, लेकिन प्राकृत संख्या नहीं है। जीरो पूर्ण संख्या है लेकिन प्राकृत संख्या नहीं है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे लिखना चाहो तो यहाँ पर false, because zero is whole number but not a natural number. ठीक, तो ये हमारे फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया। ठीक, अब सेकंड पार्ट देखो, तो सेकंड पार्ट में क्या है कि every integer is a rational number. Every integer is a rational number. Integers कौन से होते हैं, जस्ट आपने सोचना है इंटीजर्स कौन से हैं। इंटीजर्स है zero, one, two, three and so on, minus one, minus two, minus three. अभी कहता है कि every integer is a rational number. Rational number क्या होता है, जो पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखा जाए, यानी इनके सभी के डिवाइड बाई वन हम लगा सकते हैं। लगा दिया तो पी बाई क्यू की फॉर्म होगी ना, और नीचे देखो जीरो भी नहीं है, तो इसका मतलब ये बात सही है। ठीक, ये बात क्या है आपकी, सत्य है, ट्रू है। एज।
Every every integers n can be represented in the form of n by one, क्योंकि एज की बजाय जैसे मैं Hindi में लिख के बता रहा हूँ, क्योंकि प्रत्येक क्योंकि प्रत्येक प्रत्येक पूर्णांक प्रत्येक पूर्णांक n या कोमा ना लगाओ यहाँ पर, n को n बाई एक के रूप में लिखा जा सकता है, लिखा जा सकता है। ठीक, बस इतना जवाब दे दो काफ़ी है। ठीक है, और अब आगे थर्ड पार्ट देखो। थर्ड पार्ट में कहता है कि every rational number is an integer, every rational number is an integer, कि हर एक रेशनल नंबर एक इंटीजर है। अब देखो भाई, रेशनल नंबर तो माइनस टू बाई थ्री भी है, फाइव बाई सेवन भी है, ये रेशनल नंबर है ना सारे। क्या ये इंटीजर में आते हैं? नहीं आते ना, पूर्णांक में नहीं आते। तो अगर जवाब असत्य है या जवाब फॉल्स है तो सिर्फ एक एग्जाम्पल ही काफ़ी है। फॉल्स के लिए तो सिर्फ एक एग्जाम्पल देना ही काफ़ी है, बाकी कोई लंबा चौड़ा आंसर लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। कि जैसे कोई भी एग्जाम्पल पकड़ के यहाँ पर लिख दो, क्योंकि क्योंकि पाँच बटे सात एक परिमेय संख्या तो है लेकिन पूर्णांक नहीं है, क्योंकि पाँच बटे सात एक परिमेय संख्या है लेकिन पूर्णांक नहीं है, परिमेय संख्या है लेकिन पूर्णांक नहीं है। ठीक, तो <clears throat> यहाँ पर देखिए कि आप यहाँ पर कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो इसी तरह से इसको अगर इंग्लिश में लिखना चाहो आप तो false as five by seven is a rational number but not integer. Okay, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं।
अब देखिए ये भी बहुत ही important एग्जांपल है। यहाँ कहता है find five rational number between one and two. अब देखिए कि यहाँ पर मैं एक नंबर लाइन ड्रा कर लेता हूँ अपनी तरफ से, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैंने कह दिया ये वन है और ये टू है। वन एंड टू के बीच में फाइव रेशनल नंबर लिखने हैं, पांच परिमेय संख्या लिखनी है एक और दो के बीच में। और अभी जैसे मैंने आपको बताया कि किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में कितनी परिमेय संख्या होते हैं, कितने रेशनल नंबर होते हैं, इनफाइनाइट, अपरिमित रूप से अनेक। लेकिन हमें बताने कितने, सिर्फ पांच बताने हैं, सिर्फ फाइव बताने हैं, ठीक है। तो वन एंड टू के बीच में हम इनफाइनाइट रूप से अनेक पॉइंट्स लगा सकते हैं, ठीक। और मैंने बताया कि रियल नंबर लाइन पर हर एक पॉइंट जो है किसी न किसी नंबर को ज़रूर रिप्रेजेंट करता है, किसी न किसी संख्या को ज़रूर रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो अब वो नंबर या तो रेशनल होगा या इरेशनल। तो वन एंड टू के बीच में इनफाइनाइट जो है वो परिमेय संख्या होती है। पाँच कैसे हम ज्ञात करें? पाँच ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं, हम बीच में हम कोई भी पांच निशान लगाएंगे, ठीक है। अब ये पांचों एक जैसे डिस्टेंस पर मैंने लगा दिए, ठीक। और ये पांचों पॉइंट्स जिन जिन संख्याओं को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो वन एंड टू के बीच की पांच परिमेय संख्याएं हम ले लेंगे। तो ये पांच पॉइंट कैसे डिसाइड हो, ठीक है, वो देखने के लिए अब देखो जैसे मैंने पॉइंट कितने लगाए, एक दो तीन चार पाँच पॉइंट लगाए, लेकिन टुकड़े कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच और छः टुकड़े हो गए संख्या के बीच में से। पाँच पॉइंट लगाओगे तो छः टुकड़े होंगे, छः पॉइंट लगाओगे तो सात होंगे, और सात पॉइंट बीच में लगाओगे तो आठ टुकड़े होंगे। ये याद रखना आपने, ठीक है। बेशक आप क्या काम करना, आपने एक कागज़ लेना है, ठीक है, कॉपी का कोई भी कागज़ लें, बीच में से एक बार फाड़ो, दो बार फाड़ो, तीन बार फाड़ो, टुकड़े हो जाएंगे चार, ठीक। वही वाली बात यहाँ पर है। तो अब देखो बहुत ही आसान तरीके से समझा रहा हूँ मैं आपको यहाँ पर कि संख्या एक जो है और दूसरी संख्या क्या है दो, इनके बीच की पांच परिमेय संख्याएं अगर ज्ञात करनी हो तो एक गुणा में पाँच से एक फालतू ले लो छः, वटे में भी कितने छः। इसी तरह से दो गुणा में पाँच से एक फालतू छः वटे में छः, तो ऊपर वाला देखो छः एकम छः बटे में छः और नीचे वाला हो गया छः दूनी बारह बटे में छः, ठीक। तो इस नंबर लाइन को जो है आप कुछ इस तरह से लिख सकते हो कि जैसे यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा रब कर देता हूँ, रबर काम नहीं कर रहा सॉफ्टवेयर का, तो कोई बात नहीं, हम नंबर लाइन को मैं दोबारा से ही ड्रा कर देता हूँ मैं। चलो यहाँ पर दोबारा कर देता हूँ, ठीक है। जो चीज़ मिटानी चाहिए थी इसने मिटाई नहीं, जो नहीं मिटानी वो मिटा दी, कोई बात नहीं। ये वन, ये टू, ठीक, वन टू, बीच में कितने पॉइंट लगाने हमने, पाँच, एक दो तीन चार और पाँच, ठीक। अब ये क्या है, सिक्स बाई सिक्स, और टू को हमने कहा है ट्वेल्व बाई सिक्स, ठीक। तो ये वाला पॉइंट हो गया सेवन बाई सिक्स, ये वाला हो गया एट बाई सिक्स, ये वाला नाइन बाई सिक्स, और ये वाला टेन बाई सिक्स, और ये वाला इलेवन बाई सिक्स, ठीक। तो वन एंड टू के बीच में एक दो तीन चार पाँच, ये वाली पांच परिमेय संख्याएं हमने ढूंढ दी है। अब देखिए कि इसको हम नोटबुक में कैसे लिखेंगे, वो इस तरीके से एक बराबर ये और दो बराबर ये, क्योंकि क्योंकि एक बराबर ये दो बराबर ये, इसलिए एक वह, पहले Hindi में बता रहा हूँ उसके बाद इंग्लिश बना हैं। पांच परिमेय संख्याएं कौन कौन सी होंगी भाई, जो छः बटे छः व बारह बटे छः के बीच की, क्योंकि जो किसके बराबर है, सात बटे छः, आठ बटे छः, नौ बटे छः, दस बटे छः और ग्यारह बटे छः के बराबर, ठीक। अब कई स्टूडेंट कहेंगे सर कि हमारे NCERT बुक में पीछे ये आंसर तो नहीं आ रहा है, ये तो कोई और आंसर है। तो बेटा इस क्वेश्चन के इनफाइनाइट रूप से अनेक आंसर हो सकते मिले, ठीक है। तो अगर ये नहीं भी मिलता तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो इसमें और भी तरीके हैं ये फाइंड आउट करने के, जैसे वन एंड टू, वन और टू दोनों को प्लस कर लिया, डिवाइड बाई टू कर दिया तो थ्री बाई टू आ गया। तो वन एंड टू के बीच में यहाँ कहीं थ्री बाई टू आपको मिल जाएगा। फिर इन दोनों को प्लस करो, टू से डिवाइड करो, यहाँ वाली संख्या मिल जाएगी। इन दोनों को प्लस करके टू से डिवाइड करो, यहाँ वाली मिल जाएगी। फिर इन दोनों को प्लस करके टू से डिवाइड करो, फिर यहाँ वाली मिल जाएगी। ऐसे भी हम काफ़ी सारी संख्याएं इसके बीच की ढूंढ सकते हैं, लेकिन बढ़िया आसान टिकाऊ तरीका यही है, ठीक है।
तो आपने अपनी कॉपी में नोट्स प्रिपेयर करने हो तो इसी लाइव स्ट्रीम के डिस्क्रिप्शन में आपको थोड़ी देर में पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड करके अपने नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अब हमारे Exercise 1.1 के कुछ क्वेश्चन हैं तो हम एक बार उनको डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, तो एक बार नेक्स्ट पेज हमारा नहीं निकल पा रहा इसमें, जस्ट हाँ जी अब आ जाएगा। यस, थोड़ा सा स्लो है पड़ा सिस्टम आज, कोई प्रॉब्लम नहीं, कल इसको दुरुस्त कर देंगे हम। अब आगे देखिए कि हमारे Exercise 1.1 का जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपसे पूछा गया है इज नंबर, क्या जीरो रेशनल नंबर है? Can you write it in the form of P by Q, क्या आप इसको पी बाई क्यू की फॉर्म में राइट कर सकते हैं? Where P and Q are integers and Q is not equal to zero. यानी सिंपल सी बात है, क्या यह पूछा है क्या शून्य एक परिमेय संख्या है? ठीक, तो जैसे शून्य यानी जीरो, जीरो को आप क्या लिख सकते हो? जीरो बाई वन लिख सकते हो। ठीक, जीरो को क्या लिख सकते हो? जीरो बाई वन लिख सकते हो ना। तो ऊपर भी देखो ये पूर्णांक है, ये भी पूर्णांक है और नीचे जीरो भी नहीं है, इसका मतलब ये क्या है? रेशनल नंबर है, संख्या है। ठीक, ये तो मैंने आपको समझाया है। अब लिखने का तरीका देखिए, क्योंकि शून्य बराबर शून्य बटे एक लिखो, शून्य बटे दो लिखो, आपकी मर्जी है, जीरो बटे एक, जीरो बटे दो कुछ भी लिख सकते हो। ठीक, जो कि पी बटे क्यू का रूप है, जहां पी बराबर कितना है जीरो तथा क्यू बराबर क्या है एक है, अर्थात पी बाई क्यू का रूप है, जहां पी और क्यू दोनों पूर्णांक हैं, जहां पी और क्यू पूर्णांक हैं तथा क्यू बराबर जीरो नहीं है। ठीक, तो इसको इंग्लिश में लिखें, yes zero is a rational number as zero is equal to zero by one which is.
तो अब देखिए कि कुछ एक कमेंट हैं ऐसे जो कि हमारी क्लास के लायक नहीं हैं, मैं उन यूज़र्स को ब्लॉक कर देता हूँ। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोबारा से इनके कमेंट हमारे पास नहीं दिखेंगे। और तो प्यारे बच्चों, आज ये ट्रायल क्लास थी हमारी और सॉफ्टवेयर थोड़ा सा ढंग से काम नहीं कर रहा है। और अब मैं एक बार आपके कमेंट्स पे नज़र डाल रहा हूँ। निशांत शर्मा एनडीए के लिए मांग कर रहे हैं, आपका एनडीए का वीडियो ज़रूर आएगा। और साउंड थोड़ी सी कम है, कल इसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे हम। और डियर स्टूडेंट्स, कल आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको आपने जोड़ने की कोशिश करनी है। कल आठ बजे फिर से हम इसी क्लास में मिलेंगे और जो आज का लेक्चर है उसे भी हम रिपीट करेंगे और Exercise 1.1 को जो है कंप्लीट करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Thank you, have a nice day.